नमस्कार दोस्तों, इस्टेडी अड़ा के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है, देखिया है मैं आलसो वारिफाइड एडुकेटर अनकैडमी तो आप मुझे अनकैडमी पे फॉलो कर सकते हैं, आप अनकैडमी का लर्निंग आप डाउनलोड करके वहाँ पे हीमंत मिसरा सर्च के लिए आपको मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ पे मैं SSC और Railway Exam के लिए पूरा एक-एक जो प्रिवेस यर क्वेस्टन आए, एक-एक क्वेस्टन लेके पूरा डिटेल एनालिसिस किया हूँ, आपको एक-एक आप्शन का मीनिंग वहाँ पे समझाया गया है तो वहाँ पे जाएए, आप Learning Aip डाउनलोड कीजे और वहाँ पे आप मुझे फॉलो कीजे लाइक जरूर करें, कॉमेंट करें, सेर करें और हमारे टेलीग्राम ग्रूप से जरूर जूर जाए तो चलिए चलते हैं आज के क्वेस्टन पे, आज का क्वेस्टन है कि एक आदमी कोई निश्चित दूरी स्कूटर से जाता है अगर वह अपनी चाल 3 किलोमीटर प्रती घंटा बढ़ा दे, तो 40 मिनट कम समय लेता है परन्तु अगर वह अपनी गती 2 किलोमीटर प्रती घंटा घटा दे, तो 40 मिनट ज़्यादा समय लेता है, तो दूरी ग्याद करो तो दिखी ऐसे question में आप दूरी कैसे find करेंगे, distance कैसे find करेंगे, d बराबर आपका क्या होगा पहले तो अगर वो अपनी चाल 3 km प्रती घंटा बढ़ा दे, तो माल लिजे उसकी चाल S है उसके बाद क्या करेंगे, good A, S, plus, कितने km प्रती घंटा बढ़ा रहा है, 3 km, तो यहाँ पर 3 लिख देंगे, upon 3, ठेक है into, जो time होगा, वो क्या लिखेंगे, हम घंटे में लिखेंगे मतलब, जैसे यहाँ पर time क्या दिया है, तो 40 मिनट कम समय लेता है तो 40 मिनट को अगर आप घंटे में बदलते हैं, तो क्या होगा, देखेंगे, आपका 60 मिनट बराबर 1 घंटा होता है, तो 1 मिनट बराबर 1 बटे 60, तो 40 बराबर 40 बटे 60 हो जाएगा, ठीक है इसी तरह दूसरा equation भी बनाएंगे हैं, दूसरा क्या बोला है, परन्तु अगर वह अपनी गती 2 किलो मिनट प्रती घंटा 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 दे, तो 40 मिनट जादा समय लग जाता है मतलब second equation क्या हो गया, अगर उसकी speed है और वह 2 किलो मिनट प्रती घंटा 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 दे, s-2 upon 2, तो 40 मिनट जादा समय लग जाता है इसको हमने घंटे में convert कर लिया, अब एक बात बताएए, दोनों की distance तो same ही है, दूरी तो same है, तो हम इसको equation 1 और equation 2 को बराबर न कर दे, बिल्कुल कर देते हैं, आईए इसको मिटा के मैं वो direct लिखता हूँ, देखिए यह equation बनेगा, अब इसको हम क्या करते हैं, solve कर 3x-6, तो इस 6 को इदर लाईए, तो कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा, और इस 2s को इदर ले जाएगे, तो s बराबर हमारा कितना आ गया, 12 आ गया, तो अब हम दूरी ग्याद कर सकते हैं, दूरी के लिए हम जो है, इस s कमान किसी में रख देंगे, चाहे आप इसमें put कर द 10, अपन क्या है, 2, तो इकड़ गया 5, और इधर गोडे 40, 60, तो यह देखिए, 2 दूना 4, 2 तियाइन 6, और यह 3 चोक के 12, तो हमारा एंसर कितना हो गया, 5 चोक के 20 दूना 40, तो एंसर कितना हो गया, 40 किलो मीटर हमारा एंसर हो गया, तो वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक जरूर कीजेगा, हम एक नए लेशन में कल मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बैबै,